Cyclone Biparjoy एक एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोस्टॉर्म जैसे ईस्ट सेंट्रल अरेबियन सी और इसका आसपास जो नॉर्थ ईस्ट अरेबियन सी वहां केंद्रीभूत है। पोरबंदर से लगभग 300 किलोमीटर दूरी पे दक्षिण पश्चिम हिस्सा में ये केंद्रीभूत है। ये धीरे धीरे लगभग 5 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड में उत्तर की दिशा में बढ़ रहा है और ये 14 तारीख सुबह तक ये उत्तर दिशा में चलेगा आसपास। इसके बाद इसका दिशा परिवर्तन होगा और वीक भी धीरे धीरे थोड़ा होगा और एक वेरी सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म जैसे with wind speed of 125 to 135 km per hour, gusting to 150 km per hour, Saurashtra Kutch coast और इसके आसपास पाकिस्तान कोस्ट को हिट करेगा 15 तारीख नून के आसपास। सो ये जो विंड स्पीड है 125 से 135 किलोमीटर प्रति घंटा और गस्टिनेस 150 किलोमीटर प्रति घंटा, ये विंड स्पीड में लार्ज स्केल डैमेज हो सकता है। जो थेचेड हाउस है, जो टीन हाउस है, एस्बेस्टस हाउस है, ओल्ड पक्का हाउस है, इसके साथ साथ जो telephone lines, electric lines, telephone poles and electric poles bending हो सकता है, डिस्टर्बेड हो सकता है और बड़े बड़े ट्री अपरूटिंग हो सकता है, ट्री ब्रांच ब्रेकिंग भी हो सकता है और जो होर्डिंग्स वगैरह होते हैं वो सभी प्रोजेक्टाइल जैसे मूव करके ह्यूमन बींग्स को और व्हीकल्स वगैरह को भी अफेक्ट कर सकता है। ये विंड के अलावा कि हेवी रेनफॉल भी हम एक्सपेक्ट करें, 14 तारीख से हेवी रेनफॉल शुरू होगा और 15 तारीख से एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल होगा। और 14 तारीख का हेवी रेनफॉल जो सौराष्ट्र कच्छ का जो डिस्ट्रिक्ट है, स्पेशली कोस्टल डिस्ट्रिक्ट जो लगभग है गल्फ ऑफ कच्छ के जो इतना डिस्ट्रिक्ट है, सभी में heavy to very heavy rainfall होगा। और एक्सट्रीम हेवी रेनफॉल यानी 20 सेंटीमीटर ज्यादा रेनफॉल होगा 15 तारीख को। और ये एक्सट्रीम हेवी रेनफॉल आप देखेंगे ये जो एरिया है यूजुअली ये एरिया में ज्यादा बारिश होता ही नहीं है और जब आप 20 सेंटीमीटर ज्यादा बारिश होगा सर्टेनली ये इनंडेशन व लो लाइंग फ्लडिंग करने के लिए सुजोग सृष्टि करेगा। और थर्ड ये है कि जो टाइडल वेव, जब Cyclone कोई तट को पार करता है टाइडल वेव आता है और टाइडल वेव का हाइट होगा 2 से 3 मीटर। ये हाइट सबसे ज्यादा होगा नालिया के आसपास, जखाओ नालिया जहां की Cyclone तट को पार करने का हमारा पूर्वानुमान है, उस एरिया के आसपास सबसे ज्यादा स्टॉर्म सर्ज या टाइडल वेव होगा 2 से 3 मीटर। और मैं ये बोल के रखूं कि उस दिन द्वादशी है, 12th day of the Krishna पक्ष, द्वादशी तिथि में आपका जो टाइडल वेव आता है एस्ट्रोनॉमिकल टाइड, वो लगभग 3 से 6 मीटर तक हो सकता है। तो ये जो 2 से 3 मीटर हम बोल रहे हैं, 2 से 3 मीटर टाइडल वेव आएगा Cyclone की वजह से, वो इसके ऊपर ही आएगा। तो इसीलिए जो कोस्टल एरिया है, लो लाइंग एरिया, इसमें इनंडेशन हो सकता है और सैलाइन वाटर आने से जो स्टैंडिंग क्रॉप है और रेनफॉल की वजह से स्टैंडिंग क्रॉप है, विंड की वजह से भी स्टैंडिंग क्रॉप अफेक्टेड हो सकता है। और एक इशू होता है कि जो स्ट्रांग विंड है इसकी वजह से सॉल्ट स्प्रे समुद्र से आ जाता है, ये भी सब स्टैंडिंग क्रॉप को अफेक्टेड करता है और विजिबिलिटी पोर हो जाता है। इसलिए जो सरफेस ट्रांसपोर्ट है ये अफेक्टेड होगा, एविएशन में अफेक्टेड होगा, नेविगेशन में अफेक्टेड होगा। और समुद्र में इतना हाई स्पीड है, विंड है, वेव हाइट 10 to 14 metre हो सकता है, इसलिए कोई फिशरमैन, कोई शिप समुद्र को नहीं जाना चाहिए ईस्ट सेंट्रल अरेबियन सी और नॉर्थ ईस्ट अरेबियन सी को 15 तारीख तक। और इसके साथ साथ जो ऐसे जगह में है जहां ये सब डेंजरस हो सकता है, जैसे हेवी रेनफॉल, विंड और स्टॉर्म सर्ज, हम ये सलाह दिए हैं कि लोग सेफ प्लेस को चले जाना चाहिए 15 तारीख से पहले और शेल्टर में रहे, नहीं तो सेफ हाउस में रहे, बाहर न घूमे, कोई गुजब में बिलीव मत करे। जो फोरकास्ट हम दे रहे हैं वो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट जो एक्शन ले रहे हैं इसमें सपोर्ट करे और हम इसका जानकारी दे रहे हैं, हर 3 घंटे इसको देते रहेंगे।
जी, Alert क्या है सर? जैसे कि रेड Alert बता रहे हैं, उससे पहले ऑरेंज Alert है।
15 तारीख के लिए हम रेड कलर वार्निंग दिए हैं सौराष्ट्र कच्छ डिस्ट्रिक्ट के लिए, क्योंकि वहां सबसे ज्यादा विंड होगा, रेन होगा और टाइडल वेव भी आएगा। 14 तारीख को हम ऑरेंज कलर वार्निंग दिए हैं वो सभी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए।
15 को जब लैंडफॉल करेगा तो आसपास के दूसरे राज्यों में भी क्या स्थिति रह सकती है? आगे बढ़ेगा अगले दिन या उसी दिन?
15 तारीख जब इसका लैंडफॉल हो जाएगा, इसके बाद धीरे धीरे वो नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट दिशा में जाएगा। सो 16 तारीख को आपका नॉर्थ गुजरात और साउथ राजस्थान में heavy to very heavy rainfall हो सकता है और वहां विंड स्पीड तो अब कम होते हुए स्क्वाली विंड 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकता है। ज्यादा मैक्सिमम इंपैक्ट रहेगा सौराष्ट्र कच्छ और एडजॉइनिंग एरियाज के ऊपर और ये 15 तारीख को।
जी, एक आखिरी सवाल, क्या मौसम विभाग की तैयारियां हैं, क्योंकि बैठकें भी हो रही हैं लगातार, कि किस तरीके की तैयारियां आपने दूसरों को Alert की हैं?
हमने कंटिन्यूअसली जितना सेंट्रल एजेंसी है और स्टेट एजेंसी है और जितना स्टेक होल्डर्स है सभी को कंटिन्यूअसली एवरी 3 our information दे रहे हैं। 6 तारीख से हम लगभग हर दिन 5 बुलेटिन इशू कर रहे थे और Cyclone होने के बाद 7 तारीख से हर 3 घंटे हमारा इन्फॉर्मेशन जा रहे हैं। पोर्ट्स को जा रहे हैं, शिपिंग जा रहे हैं, फिशरमैन को जा रहे हैं, फिशरी ऑफिसर जा रहे हैं, इंडियन नेवी को जा रहे हैं, कोस्ट गार्ड को जा रहे हैं, एनडीआरएफ को जा रहे हैं, एसडीआरएफ को जा रहे हैं, इसके साथ साथ जनरल पब्लिक को जा रहे हैं थ्रू प्रेस एंड इलेक्ट्रॉनिक media और जो ऑफशोर इंडस्ट्री वो एरिया में ज्यादा है उनको भी लोकेशन स्पेसिफिक फोरकास्ट हम इशू कर रहे हैं।